सेवा ही मेरी पहचान, शंकर सोनेजा।
सेवा ही जिनकी पहचान, वो हैं शंकर सोनेजा। फ्री मालेगांव का काढ़ा, फ्री जोड़ों के दर्द का तेल, फ्री नसों के दर्द से छुटकारा पाने की पीने की दवा। सेवा का लाभ उठाइए, सदैव आपकी सेवा के लिए हाजिर रहते हैं शंकर सोनेजा।
रिश्तो डॉट कॉम जी मेन ऑफिस जे शानदार कामयाबी खां पोइ रिश्तो डॉट कॉम जी ब्रांच ऑफिस हाणे गोल मैदान निरंकारी हॉल उल्हासनगर ॿ में बि। उल्हासनगर जे पहिरें ॿिए ऐं कल्याण जे शहर वासियुनि लाइ हिकु सुहिणी सुखड़ी आलीशान ऑफिस, उहो बि कपल ऐं पेरेंट्स जे मीटिंग रूम सां गॾु। त अचो ऐं अॼु ई विज़िट कयो रिश्तो डॉट कॉम, सिंधियुनि जो सिंधियुनि सां ऑनलाइन सिंधी मैट्रिमोनी।
नमस्कार, मैं राजेश दलवानी, आप देख रहे हैं उल्हास लाईन बुलेटिन।
ये यह जो इमारतों को नियमित करने का जो प्रश्न है 2005 से लंबित था। कई सरकारें आई, लेकिन इसके ऊपर कोई भी किसी तरह का सरकार निर्णय नहीं ले रही थी। आए दिनों इमारतें गिर रही थी, लोगों की जानें जा रही थी, लेकिन इसमें संवेदना की कमी होने के कारण कई लोगों को जबरदस्ती इमारतें खाली करके बेघर करना पड़ता पड़ रहा था। लोग निकलने को तैयार नहीं होते थे, ऐसा मंजर हमने देखा। लेकिन 2005 में इतनी त्रुटियां थी अध्यादेश में, केवल 855 की जो हाईकोर्ट ने कहा था कि इन इमारतों को तोड़ा जाए, केवल मात्र उसका फायदा इतना हुआ कि वह तोड़ने से बच गई। उसके बाद समय समय पर हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी ने इसको बहुत सारी चीज़ों की बदलाव की, लेकिन उसके वह बदलाव में और ज़्यादा बदलाव पूरी तरह से आदरणीय ये जो अब दो साल में महायुति की सरकार बनी, आदरणीय मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे साहब, देवेंद्र फडणवीस उप मुख्यमंत्री साहब ने, इन्होंने पूरी तरह से यहाँ के विशेषज्ञ, यहाँ के आर्किटेक्ट, यहाँ के लोगों के साथ मिलकर एक ऐसा मसौदा तैयार किया जिसमें सारी चीज़ों को रखा गया, पुनर्बांधनी हो या फिर अगर कोई जमीन सरकारी जमीन पर कोई इमारत बनी हुई हो तो उसका 10 प्रतिशत दंड लेकर उसको पुनर्बांधनी करना। अब ये सारी चीजें जब हो गई थी तो सभी लोगों ने प्रस्ताव बनाए। प्रस्ताव बनाने के बाद हमारे प्रांत अधिकारी जो अपना एसडीओ ऑफिसर है, उसने बोला कि पैसा 10 परसेंट दंड लेने का मुझे कोई अधिकार नहीं है, मेरे पास ऐसा कोई आदेश नहीं है। इस वजह से कम से कम छह महीने तक सारे प्रस्ताव लटके रहे। फिर सरकार के पास हम लोग गए, सरकार को बताया, अंततः सरकार ने एसडीओ को आदेश दिया, लिखित पत्र दिया कि 10 प्रतिशत रेडी रेकनार का आपको लेकर सरकारी जमीनों पर जो बांधी गई इमारतें हैं उसके 10 परसेंट प्लस दो सौ आठ रुपए प्रति स्क्वायर फुट जो आपने उसके इमारत में बिल्डिंग बांधनी है, वो दंड लेकर आप उसको पुनर्बांधनी कर सकते हैं। और जिनके पास खुद की सनत है, जिसके पास मालकी है, जगह का टाइटल उनके पास है, वह जब इमारत बांधेंगे तो केवल उनको 220 रुपया, बाईस सौ रुपया स्क्वायर मीटर यानी 208 रुपया प्रति फुट ही लगेगा। और मैं बड़े समाधान पूर्वक से कहता हूँ कि यह सबसे बड़ा प्रश्न जो उल्हासनगर के लिए था, अब चाहे कितनी कोई कितनी पुरानी बिल्डिंग हो, धोखादायक बिल्डिंग हो, अब विकासक के जरिए या इमारत के जो वहाँ पे रहवासी हैं खुद भी इसका निर्माण कर सकते हैं। और इसके लिए जब यह नियम नियमित होगा तो इसके लिए बैंक भी कर्ज देने के लिए आगे आएगी। कुल मिलाकर उल्हासनगर की जो जर्जर इमारतें हैं, जो पुरानी हो चुकी हैं, उनका पुनर्विकास का रास्ता इस सरकार ने खोला, जिसके लिए मुझे इस बात का आनंद है कि हम यशस्वी रहे और हमें खुशी है कि ये सरकार ने ऐसा विशेष कानून हमको दिया।
इस जो विषय में दो प्रकार की श्रेणियां हैं अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन रेगुलराइज में, तो आप बताइए हमें कि पर स्क्वायर फुट के लिए किस श्रेणी में कितना खर्चा है।
देखिए, दो श्रेणी है, जिसमें पहली श्रेणी, एक श्रेणी यह है कि जगह की सनत आपके पास है, उसके आप मालिक हैं, लेकिन उसके ऊपर एफएसआई चार से ज्यादा चार तक आपने इमारत बना दी है, बेकायदा बनी हुई है और आनन फानन में उस समय में बनाई गई थी, वह जर्जर हो गई है। अब उसको आप तोड़ देंगे, तोड़ के नई इमारत बना सकते हो वहां पर, और केवल आपको उसके लिए 208 रुपए प्रति स्क्वायर फीट आपको गवर्नमेंट को दंड भरना है और आप उसमें अपना इमारत में जिस जैसे आप पहले रहते थे वहां फ्लैट बना के रह सकते हैं। अब दूसरी श्रेणी है कि इमारत बनी हुई है लेकिन वह जमीन सरकारी थी, उस समय पे उन जिसने निर्माण किया था सरकारी जमीन पर अवैध निर्माण कर दिया था, अब वो बिल्डिंग फिर से बनानी है तो उसके टाइटल के लिए सरकारी जमान, जमीन के रेडी रेकनार के, जो रेडी रेकनार रहेगा आज की तारीख का, उसका 10% दंड एसडीओ ऑफिस में भरना है, प्लस 208 रुपए प्रति स्क्वायर फीट भरना है और आप अपनी इमारत उसको पुनर्बांधनी कर सकते हैं, उसको फिर से रिकंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। ये सरलता से बहुत अच्छी तरह से ऐसा हुआ था कि आखिरी में ऐसा देखा गया था कि एसडीओ बोल रहा था कि मैं पैसे क्यों लूं, मेरे को कोई अधिकारी नहीं है, तो सरकार ने उनको निर्देश दिया, आदेश दिया कि दंड के पैसे आप लो और लोगों के प्रस्ताव फटाफट फटाफट पास करते जाओ। और अब, अब ये सारी समस्याएं दूर हो गई है। अब ये पूरी तरह से हर एक उल्हासनगर का जो भी व्यक्ति है वह खुद बनाए, किसी बिल्डर को दे, वह उसकी इच्छा पर निर्भर करता है।
इस जो विषय में यानी जो अनऑथराइज्ड रेगुलराइज का विषय था, ये 2005।
बीस साल लग गए ये प्रोसीजर कंप्लीट करने के लिए, इसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, अभी 2005 से लेके तो 2014 तक तो केवल इतना ही था कि वाहवाही कांग्रेस की सरकार ने लूटी थी कि 855 बिल्डिंग में हाईकोर्ट ने तोड़ने की बात की थी, लेकिन कुछ हुआ नहीं। इस बीच में कई इमारतें गिर रही थी, कुछ नहीं हो रहा था। लेकिन 2014 के बाद भारतीय जनता पार्टी की सरकार हुई, उन्होंने कई तज्ञों से बात की, कई विशेषज्ञों से बात की, कुल मिलाकर फिर अगर निर्णय पे पहुंचते थे, फिर जब यहाँ पर एकनाथ शिंदे जी आए, देवेंद्र फडणवीस उप मुख्यमंत्री बने, तो इन्होंने बहुत गहराई से इसका अध्ययन किया, यहाँ के विशेषज्ञों के साथ बैठकर इसमें सारे नियम ध्यान में रखते हुए सबके फायदे के लिए बहुत अच्छा, पूरे भारत में ऐसा GR किसको भी नहीं मिलेगा, ऐसा मसौदा किसको नहीं दिया गया, ऐसे उल्हासनगर को दिया गया। इसके लिए अब सारे मार्ग जो हैं वो खुल गए हैं और कोई भी व्यक्ति, मैं मानता हूं इसमें देर हुई है, इसमें हमने कई अपने नागरिकों की जान भी गंवाई है, लेकिन अंततः अभी हम यह कह सकते हैं कि यह मामला पूरी तरह से समाप्त हो गया है और अब इसके पुनर्निर्माण के रास्ते खुल गए हैं।
Ulhasline Bulletin को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबाएं और देखिए उल्हास लाईन बुलेटिन की न्यूज़ सबसे पहले आपके मोबाइल पर।